तो आपका मार्गदर्शन पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, घर के मंदिर में ये कुछ गलतियाँ हैं जिन्हें नहीं करना चाहिए और अगर ये हो रही हैं तो ये काफ़ी नुकसान का कारण बनती हैं, क्योंकि घर में मंदिर जब हम पूजा करते हैं तो निश्चय सी बात है कि हम अपने फ़ायदे के लिए करते हैं, मोक्ष के लिए करते हैं, शांति के लिए करते हैं, परंतु उस पूजा घर में कुछ इस तरह की गलतियाँ हो जाती हैं जो हमारे लिए काफ़ी नुकसानदेह होती हैं। तो सबसे पहली बात तो यह है दोस्तों कि मंदिर को, पूजा घर को कभी गंदा ना होने दें, क्योंकि दोस्तों जब मंदिर, पूजा घर आपका गंदा हो जाता है तो ये मतलब आपके सारे ग्रहों को ख़राब कर देता है और ग्रह खराब होने से नाना प्रकार के कष्ट मिलते हैं। तो जैसे ध्यान रखिए कि जैसे ही आपके घर का मंदिर गंदा हो, आप सारे काम छोड़ करके तुरंत मंदिर की सफाई कर लें। अब अगली चीज़ देख लीजिए कि हम सबके घर में मंदिर में जो रामायण पड़ी रहती है, उस रामायण को कभी भी आप खुला न रखें। रामायण को लाल रेशमी कपड़े में, या रेशमी कपड़ा न मिले तो इसी तरह से साधारण जो लाल कपड़ा आता है तो उसमें बांध करके ही रामायण को लपेट करके तब रखें, कभी भी रामायण को खुला न रखें। अब अगली चीज़ है कि देखिए, घर के मंदिर में शिवलिंग रखना नहीं चाहिए, परंतु अगर आप शिवलिंग रखते हैं तो ध्यान रखिए कि आपका जो अंगूठा है उस अंगूठे के बराबर ही या उससे छोटा, बराबर नहीं उससे छोटा ही शिवलिंग आप रखें, तभी जा कर के यह आपके लिए शुभ होगा, वरना ये आपके लिए नुकसानदेह होगा। शिवलिंग रखना अच्छा नहीं होगा। और अगर हो सके तो मैं यही कहूँगी कि अगर शिवलिंग है, आप काफ़ी टाइम से पूजा करते आए हैं, बहुत छोटा है तो अच्छी बात है, और अगर रखने का सोच रहे हैं तो भरसक ना रखें तो अच्छा है, और आप मंदिर में ही जाके पूजा कर लें। क्योंकि दोस्तों ना रखने का कारण यही है कि शिवलिंग की जो बहुत ज़्यादा सेवा चाहिए और इतनी सेवा हम उन्हें कर नहीं पाते हैं घर में, घर के मंदिर में, तो फिर ये हमारे लिए नुकसानदेह होने लगता है। और इसलिए अगर आप भगवान भोलेनाथ के पुजारी हैं तो आप मंदिर में ही जा कर के उनकी पूजा कर लें तो ये ज़्यादा उचित होगा। अब अगली चीज़ ये है दोस्तों कि जो घर में हम देवी दुर्गा की मूर्ति रखते हैं तो उसमें ध्यान दीजिए आपकी जो शेर का मुंह होता है वो खुला नहीं होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ऐसा माना जाता है कि शेर का मुंह जो खुला होता है वह काफ़ी उग्र रूप होता है। आप सभी समझ सकते हैं कि उस समय शेर जो है वह हिंसक रूप में होता है, तो इस तरह की मूर्ति रखना उचित नहीं होता। ऐसा माना जाता है कि वो हमारी खुशियों को खा जाने वाला होता है। तो जो भी मूर्ति रखें वो काफ़ी सौम्य होनी चाहिए, जो उसमें जो माता का वाहन शेर होता है वो उसका मुंह बंद होना चाहिए। इस तरह की गलतियां अगर हो रही हैं तो ये पूजा घर में वास्तु दोष का कारण बनती है। और अगली चीज़ ये है कि जो हमारे पूजा घर वो वो भंडार रूम में ना हो, बेडरूम में ना हो, किचन में ना हो, क्योंकि दोस्तों ये सारी चीज़ें जो होती हैं वह वास्तुशास्त्र के अनुरूप ऐसा पूजा घर जो है वह हमारे लिए शांतिदायक नहीं होता है, बल्कि शांति भंग करने वाला होता है। तो इन चीज़ों को हमें ध्यान रखना चाहिए।
अब अगली चीज़ है कि टूटी मूर्तियाँ। दोस्तों कुछ मूर्तियाँ या फ़ोटो होता है जो कि जिनको टूट जाने के बाद भी उनसे हमारा काफ़ी लगाव होता है, यानी भगवान के साथ हम इतने जुड़े होते हैं उस मूर्ति के साथ, फ़ोटो के साथ, कि हम उस उन्हें हटाना ही नहीं चाहते हैं। परंतु दोस्तों जो मूर्ति टूट चुकी है उन्हें हटा दीजिए, क्योंकि अगर उनकी आप पूजा करते हैं तो निश्चित सी बात है कि आप नकारात्मक शक्तियों को प्रसन्न करते हैं। तो इसलिए टूटी हुई फ़ोटो है, मूर्ति है, भले ही उनकी आप उनके साथ आपकी बहुत सारी यादें जुड़ी हैं, आस्था जुड़ी है, पर उन मूर्ति और फ़ोटो को हटा देना ही उचित होता है। अगली चीज़ है कि बहुत सारे लोगों का को जो है अपने पूर्वजों की फ़ोटो भी अपने मंदिर में ही रखना अच्छा लगता है या रखना चाहते हैं। तो दोस्तों पूर्वजों का फ़ोटो कभी भी अपने मंदिर में न रखें, ये बहुत बड़े वास्तु दोष का कारण बनता है। और पूर्वजों का जो फ़ोटो है दोस्तों उसे आप दक्षिण की दीवार से लगा करके वहीं रख लीजिए, अपने मंदिर में न रखिए, क्योंकि मंदिर में रखना इन्हें उचित नहीं माना जाता है। अब अगली चीज़ ये है, देख लीजिए कि गणेश जी की मंदिर में आप तीन फ़ोटो न रखें, गणेश जी की सिर्फ दो ही फ़ोटो आप अपने मंदिर में रख सकते हैं। तो ये सिर्फ मंदिर की बात हो सकती होती है हो रही है दोस्तों। अगर आप घर में किसी मुख्य दरवाजे पे या कहीं अन्य जगह रखे हैं गणेश जी की फ़ोटो तो वहाँ पे आप रख सकते हैं, परंतु घर के मंदिर में आप तीन गणेश जी के फ़ोटो न रखें, ये दोष होता है। अब अगली चीज़ ये है दोस्तों कि शंख, शंख को आप एक ही रखें, अपने घर के मंदिर में एक ही शंख को आप रखें। और अगर आप के घर में दो शंख है और आप सोच रहे हैं कि एक शंख को क्या करूं, तो दोस्तों आप उसे कप, कपड़े में लपेट कर और तिजोरी में भी रख सकते हैं, परंतु अपने मंदिर में एक ही शंख को आप रखें और एक है तो काफ़ी अच्छा है। अगली चीज़ ये है कि जो आपके घर का मंदिर है दोस्तों, वो जो पिछली पहले मैं वीडियो बना चुकी हूँ उसमें आपको सारी दिशा वगैरह बता चुकी हूँ कि कहाँ पे रखना काफ़ी अच्छा होता है और कहाँ पे रखना आपको अच्छा नहीं माना जाता है। तो बस दोस्तों यही सारी बातें थी जिनको आपके साथ मुझे बताना था, शेयर करना था। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलती हूँ इसी तरह की वीडियो के साथ। धन्यवाद।